नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में एक बार फिर से। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ और बॉलीवुड की कुछ फिल्मों की अपडेट्स के बारे में और साथ ही साथ जानने वाले हैं कि ये फिल्में कब रिलीज होने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी इन फिल्मों का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं तो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं सुपरस्टार Akshay Kumar सर की much awaited film Bachchan Pandey के बारे में, जो कि एक मास एंटरटेनर कॉमेडी फिल्म साबित होने वाली है। इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको Akshay Kumar के अलावा कृति सेनन, अरशद वारसी और जैकलिन फर्नांडिस भी नजर आने वाले हैं। और आज दोस्तों इस फिल्म की शूटिंग को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। जैसलमेर में दोस्तों इस फिल्म की शूटिंग को आज से शुरू कर दिया गया है और फाइनल क्लैप्स दोस्तों इस फिल्म के प्रोड्यूसर साजिद नाडियाडवाला के लड़कों ने दे दिया है। और इसी के साथ दोस्तों 180 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली इस फिल्म की शूटिंग फाइनली आज से शुरू हो चुकी है। बताते चले दोस्तों आपको कि यह फिल्म 2021 में क्रिसमस के मौके पर रिलीज होगी और बॉक्स ऑफिस पर कई सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर दूसरी फिल्म, तो यहाँ पर नाम आता है सुपरस्टार Shahrukh Khan की मच अवेटेड फिल्म पठान का, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होगी। बताते चले दोस्तों आपको कि सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म का इंतजार ऑडियंस काफी बेसब्री से कर रही है और इस फिल्म का फर्स्ट शेड्यूल भी कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों इस फिल्म के सेकंड शेड्यूल की शूटिंग इंडिया में हो रही है, जिसके लीड में आपको सुपरस्टार Shahrukh Khan के अलावा जॉन अब्राहम और दीपिका पादुकोण भी नजर आने वाली है। इस फिल्म का भी बजट लगभग 200 करोड़ रुपए से ज्यादा का रहेगा और यह फिल्म दिवाली या फिर क्रिसमस के मौके पर इसी साल रिलीज होगी और बॉक्स ऑफिस के कई सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है। वहीं दोस्तों बताते चले आपको कि इंडियन सिनेमा की सबसे मच अवेटेड फिल्म बन चुकी Kgf Chapter 2, जिसके टीजर का आप सभी काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इस फिल्म के टीजर को दो दिन बाद दस बजकर अट्ठारह मिनट के टाइम पर रिलीज कर दिया जाएगा। बताते चले दोस्तों आपको कि रॉकिंग स्टार Yash और संजय दत्त के बीच फाइट सीन्स इस टीजर में बताई जाएगी और साथ ही में इस फिल्म के टीजर को हम्बेल फिल्म्स में कन्नाड़ा में और एक्सेल एंटरटेनमेंट में हिंदी के चैनल पर रिलीज किया जाएगा। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म का जो बजट है वो लगभग 120 करोड़ रुपए का है और इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अप्रैल के महीने में रिलीज किया जा सकता है, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन 100 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले लेगी। तो आपको क्या लगता है दोस्तों Kgf chapter 2 Indian box office पर अपने पहले दिन कितने करोड़ की ओपनिंग लेगी? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। वहीं अगर बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर सुपरस्टार Thalapathy Vijay की मच अवेटेड फिल्म मास्टर के बारे में, जो कि दोस्तों डायरेक्ट हिंदी में रिलीज होने वाली 2021 की साउथ की पहली फिल्म होगी। बताते चले दोस्तों आपको कि मास्टर का इंतजार ऑडियंस काफी बेसब्री से कर रही है और इस फिल्म के टीजर को भी हिंदी में देखना चाहती है। हालांकि दोस्तों इस फिल्म की रिलीज में अब मात्र सात ही दिन बचे हुए हैं और इस फिल्म का टीजर अभी तक हिंदी में रिलीज नहीं किया गया है और इस फिल्म का जो हिंदी में बज़ है वो काफी अच्छा हो चुका है। लेकिन दोस्तों अगर इस फिल्म का हिंदी में टीजर या ट्रेलर नहीं आता है तो ऑडियंस को कैसे पता चलेगा कि इस फिल्म का सब्जेक्ट क्या है। दोस्तों बताते चले आपको कि Thalapathy Vijay और विजय सेतुपति के लीड में बनने वाली इस फिल्म का डायरेक्शन लोकेश कनागराज ने किया है और 14 जनवरी के दिन यह फिल्म इंडियन सिनेमाघरों में लगने वाली है, जिसका बजट है लगभग 120 करोड़ रुपए का और यह फिल्म भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन अस्सी से नब्बे करोड़ रुपए की कमाई कर सकती है। तो आपको क्या लगता है दोस्तों, इन चारों ही फिल्मों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सबसे बड़ी ओपनिंग किस फिल्म को मिलेगी? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद।